ठीक है सर, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। ठीक है, क्या कहता है क्वेश्चन में, आपको कुछ इक्विटी शेयर दे रखा है और दो टाइप के इक्विटी शेयर है सवाल में, एक आपका पंद्रह हजार और एक बीस हजार। ये दस रुपए वाला है, ये भी दस वाला है। फर्क इतना है, ये फुल्ली पेड अप है और ये छह रुपए पेड अप है। और नाइन परसेंट क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर है, long term borrowing and etcetera इधर है। ये वाला जो एसेट्स होता है ना, ये वाला, ये होता है हमारा फिक्टिशियस एसेट्स। ये एसेट्स कौन सा एसेट्स होता है? फिक्टिशियस एसेट्स। कौन कौन से फिक्टिशियस एसेट्स होते हैं सर? एक तो profit and loss, preliminary expense, discount on issue of debenture. ये तीन तरीके के ऐसे खर्चे हैं जिसको फिक्टिशियस एसेट्स बोलते हैं। रिकंस्ट्रक्शन में भी हमने देखा था ये। ओके सर, आगे आते हैं अदर इंफॉर्मेशन। कहता है current value of sundry assets, आपका सन्ड्री एसेट्स का करंट वैल्यू दे रखा है आपका, वो भी फिक्स वाले का, यानी इसकी बात कर रहे हैं। दैट स्टॉक भी आपको दे रखा है, इन्वेस्टमेंट का भी वैल्यू, फेच का मतलब इतने का इन्वेस्टमेंट चल रहा है मार्केट में। Thirty percent debtor doubtful debts remaining seventy percent to be recover, मतलब सत्तर परसेंट ही लेना है डेटर में। Preference share dividend arrear for last two year, सारे डिविडेंड पेड करने पड़ेंगे क्योंकि ये क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर है। तो क्यूमुलेटिव का मतलब दो तरीके के प्रेफरेंस शेयर होते हैं, ध्यान रखिएगा। अगर मैं आपसे बोलूं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल तो दो तरीके के होते हैं, एक होता है नॉन क्यूमुलेटिव और एक होता है क्यूमुलेटिव। सर इन दोनों में फर्क क्या है? जैसे मान लो टेन परसेंट आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है एक लाख, तो अगर मैं आपसे इसका डिविडेंड पूछूं तो आप बोलोगे सर इसका डिविडेंड कितना आएगा, डिविडेंड कितने आएंगे बताइए, तो दैट इज दस हजार। Year one, year two, year three, company का प्रॉफिट ही नहीं था और कंपनी ने पिछले तीन सालों में इनको डिविडेंड नहीं दिया है जो बनता गया। अब बात करते हैं अगर नॉन क्यूमुलेटिव शेयर है तो चौथे साल में अगर कंपनी ने प्रॉफिट कमाया तो हक बनता है कि चौथे साल में कंपनी डिविडेंड दे दे कितना, फिर से दस हजार। अगर नॉन क्यूमुलेटिव है तो सर सिर्फ इसे दस हजार का ही पेमेंट करना पड़ेगा। क्यूमुलेटिव का मतलब होता है इकट्ठा, अगर क्यूमुलेटिव है जिस साल प्रॉफिट होगा इसको पूरे के पूरे चालीस हजार रुपए पेमेंट करने पड़ेंगे। तो क्यूमुलेटिव और नॉन क्यूमुलेटिव में बस इतना ही फर्क है कि क्यूमुलेटिव वाले पार्ट के अंदर अगर कोई पिछला एरियर डिविडेंड का है तो उसको भी जोड़ के आगे पेमेंट करना पड़ता है, इसलिए वर्ड आ गया क्यूमुलेटिव। क्यूमुलेटिव का मतलब होता है इकट्ठा करके देंगे हम। नॉन क्यूमुलेटिव अगर जिस साल आपको डिविडेंड नहीं मिला वो कंपनी और डायरेक्टर की मर्जी है कि वो डिविडेंड आपको नहीं भी देगा तो आप कुछ कर नहीं सकते उसके अंदर, ठीक है। तो यहां पे प्रेफरेंस शेयर कौन सा है हमारा, क्यूमुलेटिव। और सवाल में कहता है एरियर हमारे दो साल, पिछले दो साल के थे और इस साल का भी निकलेगा, तो तीन साल के डिविडेंड हो जाएंगे हमारे। अगर हम निकाले तो कहता है find out the value per share by the net assets method and both fully partly. कहता है दोनों मेथड से निकालना है, ठीक है ना, sorry net assets method both fully share का भी और पार्टली शेयर का भी, ठीक है। तो ये मैंने थोड़ा सा क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर का बता दिया आपको। चलिए अब आ जाते हैं सर, टोटल एसेट्स लिख लेते हैं, क्या क्या दे रखा है हमें। एसेट्स पहले लिख लेंगे हम। एसेट्स में देखा जाए तो सबसे पहले हमारा sundry assets. Sir sundry assets सवाल खुद ही कह रहा है कितने का है, चार लाख दस हजार। स्टॉक कितने का है, फोर्टी थाउजेंड। और आगे कहता है इन्वेस्टमेंट चौदह हजार का है, चौदह हजार। प्रेफरेंस शेयर लास्ट उसको, सॉरी डेटर, कौन बताएगा डेटर कितना होगा? डेटर ऑलरेडी हमारे पास कितने का है, अब चालीस का कितने परसेंट लेना है, सिर्फ सत्तर परसेंट, तो चालीस हजार का सत्तर परसेंट अट्ठाईस हजार, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर के अभी बाद में बात करते हैं, पहले हम टोटल एसेट्स तो निकाल ले। टोटल एसेट्स बताइए क्या आ रहा है, टेन ईयर देना है टोटल एसेट्स बताइए क्या आ रहा है। फटाफट बता दीजिए टोटल एसेट्स। अच्छा हाँ एक मिनट एक मिनट, कैश भी लेना पड़ेगा। सर कैश और बैंक रह गया, ओके। अरे हमने फिक्स एसेट्स ले लिया, इन्वेस्टमेंट ले लिया, स्टॉक ले लिया, डेटर ले लिया, कैश और बैंक रह गया। तो नाउ बैंक, बैंक कितने का है, चालीस हजार। अब टोटल बता दीजिए। मैंने कहा था टोटल एसेट्स में से हमेशा फिक्टिशियस एसेट्स को माइनस कर दिया जाता है, लेकिन अगर आप टोटल एसेट्स में इसको जोड़ो ही ना तो माइनस भी नहीं होगा, सिंपल सी बात है ना। टोटल बताइए क्या आ रहा है, पांच लाख बत्तीस हजार।
ठीक है, इसमें ऐड क्या कर देंगे, नोशनल कॉल, और ऐड लेस क्या कर देंगे, पहले सबसे पहले लेस वाली बात करते हैं, लाइबिलिटी सारा लेस करना है हमें, तो लेस कर देते हैं सर लाइबिलिटी और preference share capital, less preference share capital. तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने का है, साठ हजार। लेस कर देंगे क्या सर हम, दोनों लाइबिलिटी, यानी long term loan, long term loan दस हजार, एक लाख है, और लेस कर देंगे क्रेडिटर, क्रेडिटर कितने का है, पहले आप इसको लेस करके बताइए क्या आ रहा है कैलकुलेटर। क्लियर, तीन लाख, अब तीन लाख बारह हजार आ गया। ठीक है, अब देखिए कहता है कि प्रेफरेंस शेयर का ये डिविडेंड लास्ट टू ईयर का एरियर था, तो लास्ट टू ईयर का एरियर है, प्रेफरेंस शेयर कौन सा है हमारा, तो क्या ये मुझे फ्यूचर में देने हैं या नहीं देने हैं? कुछ भी हो जाए, जिस साल प्रॉफिट होगा आपको देना ही देना पड़ेगा। तो क्या ये भी एज ए लाइबिलिटी बन चुका है नहीं बन चुका? तो अब ये भी हम माइनस कर देंगे, लेस तो प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड है, कैसे निकालोगे सर, साठ हजार पे कितने परसेंट, नौ परसेंट, और कितने, दो साल का, बताइए क्या आता है, दस आठ सौ। अब माइनस करके बताइए, मैं इधर आ जाता हूं, इसको कंटिन्यू इधर कर रहा हूं। नेट एसेट तीन लाख बारह सौ या बारह हजार। यहां तक देखिए किसी बच्चे को कोई दिक्कत, यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत, अरे यार यहां तक हर किसी को क्लियर है? चलिए अब इसमें हम ऐड क्या कर देते हैं। अब यहां पे क्वेश्चन रेज होता है सर, अब नोशनल कॉल को ऐड करें या ना करें, आपका अजम्पशन लेना पड़ेगा कि क्या यहां फ्यूचर में लग रहा है कि कॉल मांगा जाएगा।
नहीं लग रहा है अगर आपको तो अजम्पशन ले लो, फ्यूचर में कॉल नहीं मांगा जाएगा आप मत ऐड करिएगा। अगर लगता है फ्यूचर में कॉल मांगा जाएगा, वाइंडिंग अप प्रोसेस में कंपनी है तो ऐड कर दीजिएगा। मैं दोनों से करके दिखा देता हूं। एक बार हम अजम्पशन ले लेते हैं कि फ्यूचर में कॉल मांगा जाएगा तो ऐड कर देंगे नोशनल रेंट, दैट इज हमारा कितना बन जाएगा ये आपका बीस हजार इंटू में चार, बीस हजार इंटू में यानी अस्सी हजार, तो ये आ जाएगा three eighty one two hundred. अब इसको डिवाइड किससे कर दो वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालने के लिए, three eighty one two hundred divide कर दो इसको किससे sir, number of shares. Number of shares कितने, पैंतीस हजार। एक शेयर की वैल्यू क्या आ गई, एक शेयर की वैल्यू बताओ, हाँ क्या रहा है, टेन पॉइंट एट नाइन, चलो टेन पॉइंट एट मान लेते हैं। तो जिसका फुल्ली पेड अप है, दो कैटेगरी के शेयर है, नंबर वन नंबर टू, जो फुल्ली पेड अप है उसका क्या आएगा बताओ, उसका तो टेन पॉइंट एट नाइन रहेगा। जो पार्टली पेड अप है उसका क्या होगा, टेन पॉइंट एट नाइन, उसमें से माइनस कर देंगे जितना पेमेंट नहीं किया, दैट इज चार, तो सिक्स पॉइंट एट नाइन आ जाएगा। क्लियर है। दूसरा मेथड, अगर नियर बाय फ्यूचर में आप नहीं मांगते पैसे, फ्यूचर में आप पैसे ही नहीं मांग रहे तो क्या होगा, अगर फ्यूचर में पैसे नहीं मांगोगे तो आपका net assets जो रहेगा वो रहेगा तीन लाख बारह सौ, और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दैट इज आपका है पंद्रह हजार, पैंतीस हजार। वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालिए, तीन लाख बारह सौ डिवाइड पैंतीस हजार, यहां क्या आ रहा है डिवाइड करिए, सत्ताईस हजार। क्यों, नंबर ऑफ शेयर्स है ना, कितने आ गए, कितने, दस थोड़ी आएगा यार, एट पॉइंट सिक्स बता रहे हैं, एट पॉइंट सिक्स, एट पॉइंट सिक्स किसका आ गया, जिसका फुल्ली पेड अप होगा। पार्टली पेड अप वाले का क्या करेंगे, इसमें से माइनस कर देंगे, जो कितना माइनस करना है हमें, चार रुपए, ठीक है ना। हाँ वो भी कर सकते हैं, हाँ
जैसे शेयर की वैल्यू निकालते हैं।
देखो अब क्वेश्चन रेज होता है, मैं इसको दोबारा लेके चलता हूं। चलो मैं पीछे पेज पे आ जाता हूं क्लियर करने के लिए। हमारा net assets था, that is हमारा net assets जो था वो था तीन लाख बारह सौ। नंबर ऑफ शेयर्स एक तो पंद्रह हजार जिसने पूरे दिए, नंबर ऑफ शेयर्स एक दस हजार जिसने पूरे पैसे नहीं दिए, टोटल दस था बीस, बीस टोटल देखा जाए तो पैंतीस हजार शेयर है। अगर आप फ्यूचर में कॉल मांग लेते हो, अगर आप फ्यूचर में कॉल मांगते हो, कई बार कह रहे हैं कि इसमें आंसर डिफरेंस आ जाता है, क्यों आ जाता है, थोड़ा सा इसको मुझे आगे बताना भी था। अगर इनकेस फ्यूचर में कॉल मांगते हो तब आप डिवाइड इससे कर देना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा आंसर में अगर फ्यूचर में कॉल मांगते हो तो, ठीक है। अगर फ्यूचर में कॉल नहीं मांगते हो तो आप रुपीस की वैल्यू निकाल के कर दो, वो बेटर है। और बिना रुपीस के वैल्यू निकाल के भी किया जा सकता है। उस टाइम पे हम क्या करेंगे, इस शेयर्स को ना प्रपोर्शनेट कर देंगे। जैसे मान लो दस वाला शेयर है, पांच रुपए पेड अप है, और अगर बीस हजार शेयर है तो हम बीस हजार शेयर नहीं मांगेंगे, हम इसको कितने शेयर मान लेंगे, दस हजार मान लेंगे, शेयर को ही तोड़ देंगे हम। तो अगर यहां पे मैं शेयर्स को तोड़ता हूं कि सर बीस हजार जो शेयर है ना उसमें पांच था, तो आपने दस बटे में पांच करा, तभी तो, सॉरी पांच बटे में दस कर दिया था। अब यहां पे कितने हैं, छह है, मतलब छह रुपए दे रखा है इसने, तो छह बटे में दस करो, कितने आ रहे हैं, बारह हजार आ गया, ये नंबर आ गया। ऐसे सिचुएशन में आप वैल्यू पर शेयर निकालना है ना, तो आप अब तीन लाख बारह हजार लो डिवाइडेड बाय बारह हजार ये ले लो और पंद्रह हजार ये fully paid up, fully paid up वाला, तो सत्ताईस हजार। तीन लाख बारह सौ डिवाइडेड बाय सत्ताईस हजार, ये आ गया इलेवन पॉइंट क्या आ गया one five, eleven point one five आ गया। ये एक शेयर की वैल्यू है, और एक शेयर कौन से, दस रुपए वाले की वैल्यू है, क्योंकि ये सारे शेयर को मैंने दस रुपए में कन्वर्ट कर दिया है। और अगर हम दूसरे number one fully paid up का तो ये आ गया, जो पार्टली पेड अप है वो कैसे निकालोगे, ग्यारह पॉइंट वन फाइव माइनस में चार रुपए कर दो, तो ग्यारह पॉइंट वन फाइव माइनस में चार, सेवन पॉइंट, एक तो ये तरीका है। दूसरा ऑल्टरनेटिव आप क्या कर सकते हो, आप रुपीस के टर्म्स में निकाल लो, यानी तीन लाख बारह सौ को डिवाइड कर दो, कितने रुपए का शेयर था, दैट इज टू सेवेंटी, तो आपको एक रुपए का वैल्यू मिल जाएगा जो पहले करा हुआ है हमने।
ये आ गया 1.11। अब शेयर्स की वैल्यू निकालना है नंबर वन, नंबर वन देखा जाए तो दस रुपए का शेयर है तो 1.11 दैट इज ग्यारह पॉइंट एक एक, नहीं दस पॉइंट इलेवन, दस पॉइंट, पॉइंट में थोड़ा फर्क आ जाएगा, कोई बात नहीं, टेन इलेवन पॉइंट आएगा, टेन आएगा, इलेवन पॉइंट वन वन आ जाएगा ना। और जिसकी वैल्यू छह रुपए है, छह इंटू में वन पॉइंट वन वन, तो ये आ जाएगा सेवन पॉइंट वन फाइव। आप कंफ्यूज मत हो, ये मैं समझा देता हूं दोनों चीजें। अब एक है नियर बाय आपने कॉल मांगा, अगर नियर बाय कॉल मांगा तो आपको ये जो मैंने यहां पे कैलकुलेशन किया ना वर्किंग नोट के, मैंने जो शेयर्स बीस हजार थे उसको भी मैंने तोड़ दिया और तोड़ के कितना कर दिया, फुल्ली पेड अप बना दिया। अगर नियर बाय कॉल मांग लेते हो तो वैसे ही फुल्ली पेड अप सारा हो जाना है, कुछ बचा ही नहीं, तो सीधा पैंतीस हजार से जैसे कि आपने यहां पे डिवाइड कर दिया है और ये आंसर हमारा आ गया। लेकिन मानते हो नियर बाय नहीं मानेंगे तो आपको दो ऑप्शन है, एक तो जो आपके पास एग्जिस्टिंग शेयर है या तो उसके शेयर्स के वैल्यू को नंबर ऑफ शेयर्स बदल दो या फिर रुपीस वाला कर दो। रुपीस वाला आसान लग रहा है तो रुपीस वाला कर दो आप, सिंपल सी बात है, दोनों तरीके से आप कर सकते हो। टेन ईयर के अंदर रुपीस वाला करके दिखाया होगा, टेन ईयर के अंदर आंसर देखेंगे तो क्या करा, सेवेंटी, टेन और सेवेंटी सिक्स, तो ये रुपीस। यहां पे सर आंसर जो है सिक्स नाइन, पॉइंट का फर्क आ रहा है, क्यों आ रहा है पॉइंट का फर्क, इसने पूरे डिजिट ले रखे होंगे और कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, आप उसको चेक कर सकते हो। लिया तो हमने यही है और कुछ तो लिया नहीं हमने ऐसा, क्लियर।